नमस्कार, मैं हूं Nisha Ghai, a palmist, numerologist and astrologer, और मैं आपको बताने जा रही हूं कि कौन से नंबर मूलांक वाले वियोग Personality Number वाले लोग आपके लिए अच्छे जीवन साथी या प्रेमी साबित हो सकते हैं। तो आपने क्या करना है, आपने अपनी डेट ऑफ बर्थ चेक करनी है। अगर आपका जन्म 12 तारीख को हुआ है तो 1 + 2 is equal to 3, तो आपका Personality Number और मूलांक हुआ 3। और इससे आपने जानना है कि आपके लिए कौन सा जीवन साथी का नंबर फेवरेबल होगा जिससे कि आप विवाह रचा सकें या जिसके साथ आप प्रेम संबंध आगे चला सकें। तो चेक कीजिए अपनी डेट ऑफ बर्थ और देखिए कि कौन सा प्रेमी आपके लिए ज़्यादा लकी होने वाला है, कौन सा नंबर आपके लिए ज़्यादा लकी होने वाला है, कौन सा साथी आपके साथ ज़्यादा देर तक चलेगा। Just check it. मूलांक 1 या Personality Number 1 के लिए अच्छे जीवन साथी या प्रेमी साबित हो सकते हैं जिन लोगों की जन्म तिथि या नंबर आता है नंबर 2, 3, 6, 7 एंड 9। अगर आपका Personality Number या मूलांक नंबर 2 है तो आपको प्रेम के संबंध बढ़ाने चाहिए नंबर 2, 6 या 9 के साथ। अगर आपकी जन्म तिथि में 3 आ रहा है, Personality Number 3 आ रहा है, तो आपके लिए अच्छा जीवन साथी साबित होगा नंबर 6 या नंबर 9। मूलांक या Personality Number 4 के लिए जो नंबर आ रहे हैं, जो उनको अच्छे लंबे रिश्ते जिनके साथ उनके कायम हो सकते हैं, वह है नंबर 4, नंबर 6। Personality Number 5 या मूलांक 5 के लिए जो अच्छे नंबर हैं, जो अच्छे प्रेमित साबित होते हैं, वह है नंबर 3। या आप अपने प्रेमी की जन्मतिथि भी देख सकते हैं, अगर उनकी जन्मतिथि इस नंबर से आती है तो वो उससे आप देखिए। मूलांक 6 या Personality Number 6 के लिए जो अच्छे प्रेमी साबित हो सकते हैं वो है नंबर 2, 3, 4, 6, 9। आपके पास तो बहुत सारी ऑप्शंस हैं। Personality Number 7 और मूलांक 7 के लिए अच्छे जीवन साथी साबित होने वाले अंक हैं 7 एंड 9। मूलांक 8 Personality Number 8 के लिए लंबा प्रेम का रिश्ता आपका चलेगा विद नंबर 4 एंड 6। और मूलांक 9 के लिए भी लंबे रिश्ते चलने वाले जो अंक हैं वो हैं 2, 6, 7 एंड 9।
अगर आप अपने Personality Number या मूलांक नंबर के साथ इन नंबर्स को अपने जो पार्टनर है उसकी ये डेट ऑफ बर्थ का ये Personality Number मैच करेंगे तो आपके रिश्ते लंबे चलेंगे, शादियां ज़्यादा बेहतर होंगी, संबंधों में टूटने का डर कम होगा। नमस्कार, thank you very much. You can subscribe my YouTube channel Palmist Nisha Ghai and just click to the button subscribe, or you can contact me with through my website called www.instituteofpalmistry.com. I am available on WhatsApp. I am also available on Skype and also on Google Duo. You can contact me and fix an appointment with me on the numbers given below.